Hello, good morning all of you. सभी प्यारे साथियों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मैं Vivek Kumar UV competitions YouTube channel में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, रोजाना की तरह मैं लेकर हाजिर हूं Daily Current Affairs GK। आज 8 मार्च 2020 इंटरनेशनल वुमेन्स डे, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस है। तो 8 मार्च 2020 का Current Affairs लेकर हाजिर हूं हमारे अपने चैनल UV Competitions पर। साथियों, यहाँ पर आपको MCQ question, multiple choice question यानी कि ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस मिलेंगे और उनका एक्सप्लेनेशन यानी कि इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मिलेंगे। साथियों, Daily Current Affairs के लिए यदि आपने हमारा चैनल UV Competitions Subscribe नहीं किया है तो UV Competition चैनल को Subscribe करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे आपको हमारे द्वारा दिए गए अपडेट्स के नोटिफिकेशन मिलते रहे। साथियों, Current Affairs सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है, तो हमसे जुड़े रहिए, हमारे चैनल को Subscribe कीजिए, बेल आइकन दबाइए, जिससे आपको डेली नोटिस हमें आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। साथियों, इसके अलावा यदि आप राजस्थान जीके और मैकेनिकल इंजीनियरिंग पढ़ना चाहते हैं तो अनअकैडमी ऐप पर जाइए, वहाँ पर मुझे फॉलो कीजिए, Vivek Kumar के नाम से सर्च कीजिए, या आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगा अनअकैडमी का, उस लिंक से भी आप डायरेक्ट जाकर राजस्थान जीके और मैकेनिकल इंजीनियरिंग पढ़ सकते हैं। आइए साथियों, शुरू करते हैं आज का Current Affairs GK। क्वेश्चन संख्या फर्स्ट से हम बात करते हैं। चापचार कूट पर्व किस राज्य में मनाया जाता है? ऑप्शन ए नागालैंड में, ऑप्शन बी मिजोरम में, ऑप्शन सी केरल में, ऑप्शन डी असम में। साथियों, चापचार कूट पर्व जो कि मिजो समुदाय का सबसे बड़ा, लोकप्रिय और सबसे अधिक खुशी से मनाए जाने वाला एक वसंत उत्सव है, मिजोरम राज्य में मनाया जाता है। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी मिजोरम राज्य। साथियों, ये मिजो जो समुदाय है उसके द्वारा मनाया जाता है और इसे आमतौर पर झूम खेती के पूरा होने के बाद मार्च में मनाया जाता है और इसे सर्वाधिक लोकप्रिय वसंतोत्सव माना जाता है। इसकी शुरुआत आइजोल में मिजो समुदाय के सांस्कृतिक कार्यक्रम में पारंपरिक नृत्य चेरों के साथ हुई थी। यानी कि आइजोल जो कि राजधानी है मिजोरम की, वहाँ पर एक सांस्कृतिक कार्यक्रम हुआ था, उसमें पारंपरिक नृत्य हुआ था चेरो, और उसके साथ शुरुआत की थी चापचार कूट महोत्सव की।
नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या टू, विश्व की सबसे famous sports brand company Puma ने किस बॉलीवुड अभिनेत्री को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? पूमा एक बहुत ही लोकप्रिय कंपनी है जो कि जूते, कपड़े और स्पोर्ट्स एसेसरीज के डिजाइन और परफॉर्मेंस के लिए लोकप्रिय है और Puma German sports wear brand है। ऑप्शन ए है करीना कपूर को, ऑप्शन बी प्रियंका चोपड़ा को, ऑप्शन सी रानी मुखर्जी को और ऑप्शन डी सोनाक्षी सिन्हा को। तो साथियों ब्रांड जो है फेमस स्पोर्ट्स ब्रांड पूमा ने बॉलीवुड अभिनेत्री करीना कपूर को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है और पूमा क्या है? जर्मन स्पोर्ट्स वियर ब्रांड है। तो सही आंसर क्या है इसका? Option A Kareena Kapoor. Kareena Kapoor को साइन करने का उद्देश्य था, वो उद्देश्य क्या था कि ज़्यादा से ज़्यादा महिलाओं को फिट और स्वस्थ जीवन शैली अपनाने के लिए प्रेरित किया जा सके। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या थ्री, प्रत्येक वर्ष जन औषधि दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन ए 6 मार्च को, ऑप्शन बी 7 मार्च को, ऑप्शन सी 8 मार्च को, ऑप्शन डी 9 मार्च को। तो प्रत्येक वर्ष जन औषधि दिवस 7 मार्च को मनाया जाता है और जिसका उद्देश्य क्या है? जेनरिक दवाओं के उपयोग के बारे में जागरूकता फैलाना। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी 7 मार्च। जन औषधि केंद्र जो है देश के 700 जिलों में 6200 केंद्र है। जन औषधि इस दिवस के अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से सात प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि के साथ बात की है और जन औषधि केंद्र जेनरिक दवाओं के उपयोग के बारे में जागरूकता फैलाता है। यह स्वयं का रोजगार भी उत्पन्न करता है, यानी कि स्वयं को रोजगार के लिए भी प्रेरित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या फोर, किस ई कॉमर्स कंपनी ने दीनदयाल अंत्योदय योजना राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन डे एन यू एल एम के साथ भागीदारी की है? Option A Flipkart, option B Club Factory, option C Amazon और ऑप्शन डी अलीबाबा। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी अमेजन के साथ। अमेजन के साथ यह साझेदारी स्वयं सहायता समूह जो कि सेल्फ हेल्प ग्रुप होते हैं उनके द्वारा जो उत्पाद बनाए जाते हैं उनकी ई मार्केटिंग के लिए की गई है। यानी कि सेल्फ हेल्प ग्रुप जो है, स्वयं सहायता समूह जो उत्पाद बनाते हैं, जो भी प्रोडक्ट बनाते हैं, उनकी ई मार्केटिंग करने के लिए दीनदयाल अंत्योदय योजना राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन ने अमेजन के साथ भागीदारी की है, यानी कि अमेजन के साथ एक बॉन्ड साइन किया है जिसमें ई मार्केटिंग की जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या फाइव, Freedom in the world 2020 report में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? ऑप्शन ए अस्सीवा, ऑप्शन बी तिरासीवा, ऑप्शन सी छियासीवा और ऑप्शन डी तिरानवेवा। तो फ्रीडम इन द वर्ल्ड 2020 जो रिपोर्ट थी उसमें भारत को तिरासीवा स्थान प्राप्त हुआ है, यानी कि option B is right answer तिरासीवा। और इस जो रिपोर्ट को तैयार करने में दो संकेतकों का प्रयोग किया गया था। पहला संकेतक था राजनीतिक अधिकार और दूसरा संकेतक था नागरिक स्वतंत्रता। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या छह, एक सहिष्णु साम्राज्य बनाने के लिए किसे विश्व का सर्वकालिक महान नेता चुना गया है? ऑप्शन ए महाराजा तेज सिंह को, ऑप्शन बी महाराजा मान सिंह को, ऑप्शन सी महाराजा जय सिंह को और ऑप्शन डी महाराजा रणजीत सिंह को। और इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी महाराणा रणजीत सिंह को सहिष्णु साम्राज्य बनाने के लिए विश्व का सर्वकालिक महान नेता चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या सात, वित्त वर्ष 2019-20 जो कि वर्तमान वित्त वर्ष है के लिए निधि कोष यानी कि पीएफ जमा राशि पर ब्याज दर कितनी कर दी गई है? ऑप्शन ए आठ पॉइंट दस प्रतिशत, ऑप्शन बी आठ पॉइंट पंद्रह प्रतिशत, ऑप्शन सी आठ पॉइंट पच्चीस प्रतिशत और ऑप्शन डी आठ पॉइंट पचास प्रतिशत। दोस्तों 2019-20 के लिए निधि कोष पीएफ जमा राशि जो कि पहले आठ पॉइंट छः पाँच यानी कि आठ पॉइंट पैंसठ प्रतिशत थी, उससे जीरो पॉइंट पंद्रह प्रतिशत घटा दी गई है और वर्तमान में यह राशि आठ पॉइंट पचास प्रतिशत है, जो कि 2012 के बाद यानी कि सात साल बाद सबसे न्यूनतम स्कोर पर है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी आठ पॉइंट पचास प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या आठ, निम्नलिखित में से किसे बीसीसीआई की राष्ट्रीय चयन समिति के मुख्य चयनकर्ता के रूप में चुना गया है? Option A M K Prasad, option B Sunil Joshi, option C Maninder Singh और ऑप्शन डी जे श्रीनाथ। बीसीसीआई ने राष्ट्रीय चयन समिति के मुख्य चयनकर्ता के रूप में पूर्व भारतीय क्रिकेटर सुनील जोशी को चुना है। Option B is right answer Sunil Joshi, जो कि एम के प्रसाद का स्थान लेंगे। और इनके जो पूर्व क्रिकेटर सुनील जोशी है उन्होंने भारतीय टीम के लिए पंद्रह टेस्ट और उनहत्तर वनडे मैच खेले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नौ, महाराष्ट्र के किस हवाई अड्डे का नाम बदलकर छत्रपति संभाजी महाराज हवाई अड्डा किया गया है? ऑप्शन ए नागपुर हवाई अड्डे को, ऑप्शन बी अमरावती हवाई अड्डे को, ऑप्शन सी सोलापुर हवाई अड्डे को, ऑप्शन डी औरंगाबाद हवाई अड्डे को। और इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी औरंगाबाद हवाई अड्डे को। तो option D is right answer, Aurangabad हवाई अड्डा।
संभाजी महाराज की बात की जाए तो संभाजी महाराज महान मराठा योद्धा छत्रपति शिवाजी महाराज के पुत्र थे और इसका जो निर्णय है वो महाराष्ट्र सरकार ने लिया है। और जो औरंगाबाद हवाई अड्डा है वो अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या 10 और आज का लास्ट प्रश्न, निम्नलिखित में से किसे भारत के नए सूचना आयुक्त के रूप में नियुक्त किया गया है? Option A Bimal Julka, option B Sudhir Bhargava और option C OP Rawat, option D Ajay Singh. तो बिमल जुल्का को नए सूचना आयुक्त के रूप में चुना गया है। Option A is right answer, Bimal Julka. Bimal Julka Sudhir Bhargava का स्थान लेंगे जो कि ग्यारहवें सूचना आयुक्त थे। तो साथियों ये था आज का current affairs GK. और बात करते हैं, आज 8 मार्च है। 8 मार्च अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के रूप में मनाया जाता है, यानी कि इंटरनेशनल वुमेन्स डे। और इस दिन महिलाओं का सम्मान किया जाता है, महिलाओं को सम्मानित किया जाता है। साथ ही साथ उनकी बस में यात्रा, राजस्थान राज्य में बस में यात्रा फ्री रहती है 24 घंटे के लिए। तो इसी अवसर पर सभी महिलाओं को हमारे UV Competitions परिवार की तरफ से, यानी कि मेरी तरफ से, Vivek Kumar की तरफ से सभी महिलाओं को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस की हार्दिक बधाई, शुभकामनाएं। God bless you, good luck. तो ये था हमारा current affairs GK. और यदि आपको हमारे वीडियोस पसंद आते हैं तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और Subscribe करें हमारा UV Competition चैनल। और साथ ही साथ हमें अनअकैडमी, इंस्टाग्राम और फेसबुक पर फॉलो करें। इस वीडियो का PDF डाउनलोड करने का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वहाँ से आप PDF डाउनलोड कर सकते हैं और फ्यूचर के लिए उसको सेव कर सकते हैं। Thank you so much, धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।